बासी रोटी, जिसे अक्सर हम लोग हटा देते हैं। हम लोग अक्सर बासी खाना हटा देते हैं क्योंकि बासी खाना हमें बहुत नुकसान करता है। पर क्या सारे खाना जो कि बासी होता है हमें नुकसान करता है? तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। बासी रोटी बेहद फ़ायदेमंद होती है, पर क्यों होती है, कैसे होती है और किन चीज़ों में फ़ायदेमंद होती है, वो मैं आज आपको अपनी इस वीडियो में बताऊंगी। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं डाइटिशियन सुधा मौर्य और आप सभी लोग देख रहे हैं अपना चैनल Sudha Diet Clinic. जैसा कि मैंने आप सभी लोगों को बताया कि बासी रोटी बेहद फ़ायदेमंद होती है। अक्सर लोग हमें मना करते हैं बासी खाना खाने के लिए क्योंकि बासी खाना खाने से पेट में एसिडिटी और फूड पॉइजनिंग होने का खतरा बहुत ज़्यादा रहता है और बासी खाना टेस्ट में भी काफ़ी ख़राब होता है और लोग बासी खाना इसलिए भी नहीं खाते क्योंकि उन्हें लगता है इसका कोई फ़ायदा नहीं है। पर क्या आप जानते हैं, सारे खानों में से एक रोटी ऐसी है, गेहूं के आटे की रोटी, जो कि बासी बहुत फ़ायदा करती। इवन अगर आप ताज़ी रोटी की बजाय बासी रोटी खाते तो बेहद फ़ायदेमंद होती है। अक्सर लोग तवे से उतरी गर्म और नरम या कुरकुरी रोटी खाना पसंद करते हैं, पर रोटी गेहूं की जितनी ज़्यादा गर्म और ताज़ी होती है वो उतना ही कम फ़ायदा करती और जो बासी रोटी होती, रखी हुई रोटी होती, वो बेहद फ़ायदेमंद होती है। तो अगर आप टेस्ट के लिए खा रहे हैं तो तो बेहतर है कि आप ताज़ी रोटी खाएं, पर अगर आप सेहत के लिए खाना चाहते हैं तो आप बासी रोटी ज़रूर खाइए। ख़ास तौर पर अगर आपके घर में रोटी बचती है तो उन्हें फेंकिए नहीं, उन्हें यूटिलाइज़ कीजिए और अपनी हेल्थ को इम्प्रूव कीजिए।
हम सभी के घरों में आमतौर पर गेहूं की रोटी खाई जाती है, ये बहुत ही अच्छी बात है। सभी लोग ताज़ा खाना खाना ही पसंद करते हैं, उसी की सलाह देती हूँ क्योंकि ताज़ा खाना अधिक स्वादिष्ट और हेल्दी होता है। लेकिन गेहूं की रोटी के मामले में ये बात थोड़ी सी अलग हो जाती है। गेहूं की रोटी बनाकर रखने के कम से कम पाँच से छः घंटे या सात से आठ घंटे बाद अगर आप इस रोटी को खाते हैं तो इसकी जो न्यूट्रिशनल वैल्यू होती है और भी ज़्यादा बढ़ जाती है। यही वजह है कि पुराने समय में लोग सुबह के लिए रात को ही रोटी बनाकर रख देते थे। गांव में आज भी यही ट्रेंड है, जिससे कि लोगों की हेल्थ काफ़ी अच्छी रहती है। पोषण के मामले में बासी रोटी कभी भी बासी नहीं होती है। आप रात को इसे बनाकर रखने के बाद बेफिक्र होकर के आप इसे मॉर्निंग में खा सकते हैं। ताज़े बने पोहे और ओट्स की तुलना में बासी रोटी का नाश्ता करना बेहद अच्छा ऑप्शन है।
तो आखिर ये बासी रोटी हमें कितना फ़ायदा करती, कैसे फ़ायदा करती और क्या फ़ायदा करती,
बासी रोटी हमें कब लेनी चाहिए और कितनी लेनी चाहिए, इसकी सही नॉलेज होना भी ज़रूरी है, तभी हमें ये रोटी फ़ायदा करेगी।
तो चलिए जानते हैं आज अपनी इस वीडियो में।
फ़ायदे में जो सबसे पहला फ़ायदा है वो डायबिटीज़, जिससे कि ज़्यादातर लोग आजकल सफ़र कर रहे हैं। डायबिटीज़ में लोग अपने खान पान का बहुत ध्यान रखते हैं, पर एक छोटी सी चीज़ को अगर वो लोग सुधार लें या उसको अपनी डाइट में इंक्लूड कर लें तो इससे उनकी डायबिटीज़ और भी जल्दी कवर अप हो सकती है। बासी रोटी में ग्लूकोज़ की मात्रा बहुत ही कम होती है, ऐसे में ये डायबिटीज़ के पेशेंट्स के लिए बहुत ही अच्छी मानी जाती है। शुगर के मरीज़ अगर चाहें तो सुबह के समय बिना शक्कर के दूध में डाल करके इस रोटी को ले सकते हैं। दूसरा है दुबलापन दूर करना। अक्सर लोगों में वेट गेन या वेट लॉस की कोई ना कोई प्रॉब्लम रहती है। लोग दुबलेपन से भी परेशान रहते हैं। दुबलापन भी कोई बहुत अच्छा नहीं लगता है। जिस तरह मोटापा देखने में ख़राब लगता है, उसी तरीके से दुबलापन। अगर आप बहुत अधिक दुबले पतले हैं और अपने शरीर को वजन को बढ़ाना चाहते हैं तो आप दूध में बासी रोटी डालकर खाएं। सुबह नाश्ते में आप दूध और रोटी खाते हैं तो इससे आपका वेट बहुत ही जल्दी इंक्रीज़ हो जाता है। नेक्स्ट है आप लोगों का कॉन्स्टिपेशन, जिससे कि बहुत ज़्यादा लोग सफ़र करते हैं, क्योंकि ये हमारी लाइफस्टाइल का एक हिस्सा है। अगर आपकी लाइफस्टाइल अच्छी नहीं होगी तो उससे आप कॉन्स्टिपेशन से आसानी से सफ़र कर सकते हैं। बासी रोटी फाइबर से भरपूर होती है, ऐसे में ये कब्ज की समस्या से निजात दिलाने में बहुत फ़ायदा करती है। फाइबर से भरपूर डाइट खाने से जो स्टूल होता है वो पास करना काफ़ी ज़्यादा ईजी हो जाता है, जिससे कि पेट में ब्लोटिंग और एसिडिटी की प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं होती है। तो अगर आप कॉन्स्टिपेशन से सफ़र करते हैं तो आप इसको ज़रूर ध्यान रखें ताकि आपका ये जो कॉन्स्टिपेशन है आगे चल कर के पाइल्स में कन्वर्ट ना होने पाए। इसलिए आप लोग भी बासी रोटी को अपनी डाइट में इंक्लूड करें। नेक्स्ट प्रॉब्लम है ब्लड प्रेशर को बैलेंस करना। लोग अपने ब्लड प्रेशर से काफ़ी ज़्यादा परेशान रहते हैं क्योंकि आजकल की लाइफ काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेसफुल हो चुकी है। कहते हैं सुबह ठंडे दूध के साथ बासी रोटी खाने से ब्लड प्रेशर लेवल कंट्रोल में रहता है। सब्जियों के बजाय दूध के साथ बासी रोटी खाना बेहतर माना जाता है। दूध में अद्भुत गुण होते हैं, इसलिए ये बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है। और अगर आप ब्लड प्रेशर के पेशेंट हैं, बहुत टाइम से दवा खाते आ रहे हैं पर फिर भी आपका जो ब्लड प्रेशर है वो कंट्रोल में नहीं आ रहा है, बहुत सारी चीज़ें ट्राई कर लें, तो इस बार मेरे कहने पर ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा और फिर देखिएगा कि आपका ब्लड प्रेशर कितनी जल्दी कंट्रोल में आ जाता है। हालांकि इसके साथ आप लोग को अपनी स्ट्रेस लाइफ को भी थोड़ा बहुत कंट्रोल करना पड़ेगा ताकि आप लोग का ये जो कीमती नुस्खा है जो मैंने आप लोग के साथ में शेयर किया ये आप लोग के काम आ सके और आप लोग को काफ़ी ज़्यादा ये फ़ायदा पहुंचा सके ताकि आप लोग का जो ब्लड प्रेशर है वो नॉर्मल लेवल में आ सके। नेक्स्ट है आप लोगों का, काफ़ी लोगों को बहुत ज़्यादा गर्मी लगती है तो ये जो बासी रोटी होती है ये बॉडी टेम्परेचर को नॉर्मल करने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल करती है। बासी रोटी को अगर दूध के साथ खाया जाए तो इससे जो बॉडी का टेम्परेचर होता है वो कंट्रोल हो जाता है। इतना ही नहीं, बासी रोटी को अगर गर्मी के दिनों में खाया जाए तो इससे हीट स्ट्रोक या लू लगने की जो प्रॉब्लम होती है उसको काफ़ी हद तक हम लोग कवर अप कर सकते हैं।
तो देखा आप लोगों ने ये वो फ़ायदे हैं जो कि बासी रोटी खाने से मिलते हैं। तो आज के बाद में होप मेरी इस वीडियो को देखने के बाद में आप अपने घर में जो बासी रोटी उसको ज़रूर अपनी डाइट में इंक्लूड करेंगे ताकि आप भी अपनी बीमारियों से छुट्टी पा सकें।
पर अब हम लोग ये भी जान लेते हैं क्या बासी रोटी खाना सच में सेफ़ है। हालांकि तमाम लोगों को यह सवाल दिमाग में आता होगा, मेरे इस वीडियो का टाइटल देखते ही, थंबनेल देखते ही और स्टार्टिंग वीडियो देखते ही माइंड में सबसे पहले आया होगा क्या ये बात सच है, क्या हमें बासी रोटी खानी चाहिए? तो जी हाँ, आप लोग बिल्कुल नाश्ते में बासी रोटी खा सकते हैं। इसे आप ऑर्गेनिक मिल्क के साथ भी इंटेक कर सकते हैं या आप अपने नॉर्मल घर के दूध के साथ भी। रात की बची रोटी को सुबह गुनगुने दूध में भिगोकर खाने से हमारी हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। पेट साफ रहता है और बॉडी मजबूत बनती है। यदि आप एक महीने तक लगातार इस चीज़ को खाते हैं, मीन्स सुबह एक कटोरे में दूध लेकर के दो रोटी को उसमें तोड़ करके डाल करके खाते हैं सिर्फ एक महीने तक, तो इससे आपका ब्लड शुगर लेवल आपका नॉर्मल रहता है, साथ ही में डायबिटीज़ भी कंट्रोल होती है। हालांकि इस रोटी को ठंडे दूध के साथ खाने से इसका जो न्यूट्रिशनल वैल्यू होती है और भी ज़्यादा बढ़ जाती है, लेकिन सर्दी के मौसम में आप गुनगुने दूध के यूज़ करें। खाने से करीब 10 मिनट पहले रोटी को दूध में भिगो दें, तब जा कर के इसको खाएं। इस रोटी को दूध के साथ खाने से जो हमारा जो भूख होता है, हंगर होती है, वो भी काफ़ी ज़्यादा शांत हो जाती है। शरीर को मिलने वाला पोषण आपकी हड्डियों और मांसपेशियों को मजबूत बनाता है। जब ये सब फ़ायदे शरीर को मिलते हैं तो जो बॉडी की जो सेल्स होती है, स्किन की जो सेल्स होती है, वो अंदर से हेल्दी होती है, जिससे कि आपका ऊपर से स्किन ग्लो करती है। इसलिए दूध और रोटी को स्वाद बढ़ाने के साथ साथ में अपने हेल्थ के लिए भी ज़रूर अपनी डाइट में इंक्लूड करें, क्योंकि ये दूध और रोटी आपके जीवन को जीवन दान दे सकती है।
तो मेरी इन छोटी छोटी से टिप्स का ज़रूर ध्यान रखिएगा और उनके फ़ायदों को जान करके बासी रोटी को अपनी डाइट में ज़रूर इंक्लूड कीजिएगा। तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो मेरी इस वीडियो को लाइक करना, अपने फैमिली फ्रेंड्स में शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हेल्दी रहिए, फिट रहिए। Thank you, bye bye.